हेलो बच्चों बच्चों आप सभी का Goyal Hindi Classes में स्वागत है। यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बच्चों मैं आज आपको विशेषण और क्रिया विशेषण का अंतर समझा रही हूँ। मैंने अक्सर बच्चों को विशेषण और क्रिया विशेषण में कंफ्यूज देखा है, तो चलो मैं आज आपके सारे डाउट क्लियर कर देती हूँ। बच्चों मेरे वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। हम सबसे पहले इसे कुछ उदाहरणों से समझेंगे। एक्चुअली बच्चों कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो क्रिया विशेषण और विशेषण दोनों में ही प्रयोग किए जाते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल अच्छा, तेज, सीधा, एक, कम, बहुत। ठीक है, तो अब हम इस चीज़ को एग्जाम्पल से समझेंगे। तो सबसे पहले आप सेंटेंस देखिए, फर्स्ट सेंटेंस, यह चित्र अच्छा है। यह चित्र अच्छा है। तो इस वाक्य में बच्चों अच्छा जो है वो विशेषण है या क्रिया विशेषण? क्योंकि अच्छा तो दोनों में आता है, अच्छा विशेषण में भी आता है और क्रिया विशेषण में भी आता है। अच्छा किसकी विशेषता बता रहा है, पहले ये बताइए कि अच्छा किसकी विशेषता बता रहा है। अच्छा विशेषता बता रहा है चित्र की, कि चित्र कैसा है, चित्र अच्छा है। और चित्र यहाँ पर क्या है बच्चों, एक संज्ञा है। तो चित्र की विशेषता हो गई कि वह अच्छा है। तो अच्छा यहाँ पर विशेषण है, क्योंकि विशेषण क्या करता है, संज्ञा की विशेषता बताता है। और चित्र एक संज्ञा है, तो चित्र की विशेषता यह है कि वह अच्छा है, तो अच्छा यहाँ पर विशेषण है। अब आप दूसरा एग्जाम्पल देखिए, सोहन अच्छा गाता है। देखो बेटा इस वाक्य में क्रिया क्या है, इसमें क्रिया है गाता है। ठीक है, तो सोहन कैसा गाता है, सोहन कैसा गाता है, वह अच्छा गाता है। तो यहाँ पर जो अच्छा है वो क्रिया की विशेषता बता रहा है कि सोहन अच्छा गाता है। तो यहाँ पर अच्छा हो गया क्रिया विशेषण। तो बच्चों जब संज्ञा की विशेषता जो शब्द बताते हैं तो वो विशेषण होते हैं, लेकिन जो शब्द क्रिया की विशेषता बताए वे शब्द क्रिया विशेषण होते हैं। अब आप नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, सेकंड वन, चाकू तेज है। चाकू तेज है, यहाँ पर जो तेज शब्द है वो संज्ञा की विशेषता बता रहा है। संज्ञा क्या है, चाकू। तो चाकू कैसा है, तेज। तो तेज यहाँ पर है विशेषण। अब आप नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, सीता तेज चलती है। सीता तेज चलती है में क्रिया क्या है, चलती है। सीता कैसे चलती है, तेज चलती है। तेज जो शब्द है वो क्रिया का, क्रिया के ढंग का बोध करा रहा है कि क्रिया कैसे हो रही है। सीता कैसे चलती है, तेज चलती है। तो यहाँ पर तेज क्रिया विशेषण है। अब आप नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, मेरे पास कम पैसे हैं। तो बच्चों इस सेंटेंस में पैसे जो है संज्ञा है। ठीक है, तो संज्ञा की विशेषता क्या है कि वो कम है, तो कम यहाँ पर क्या है, विशेषण है।
नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, रात को कम खाना चाहिए। रात को कम खाना चाहिए, इसमें क्रिया क्या है? खाना। तो जो और कितना खाना चाहिए? कम खाना चाहिए। तो क्रिया की विशेषता क्या है? कम। तो यहाँ पर क्या है ना बच्चों, क्रिया का परिमाण का बोध हो रहा है, मात्रा का बोध हो रहा है कि खाना कितना चाहिए? कम। तो यहाँ पर क्रिया विशेषण है, क्योंकि ये क्रिया की कम जो शब्द है वो क्रिया की विशेषता बता रहा है, क्रिया का पर, परिमाण का बोध करा रहा है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, मैंने बहुत फल खरीद लिए। मैंने बहुत फल खरीद लिए, इसमें संज्ञा क्या है? फल। और फल की विशेषता क्या है कि फल बहुत बहुत ज़्यादा। तो संज्ञा की विशेषता क्या है? बहुत। तो बहुत जो है यहाँ पर विशेषण है, क्योंकि ये संज्ञा की विशेषता बता रहा है बहुत शब्द। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, आज बहुत भागना पड़ा। देखो बच्चों, आज बहुत भागना पड़ा में क्रिया क्या है? भागना पड़ा, ठीक है। तो कितना भागना पड़ा? बहुत। तो जो बहुत शब्द है वो क्रिया की विशेषता बता रहा है, वो संज्ञा की विशेषता नहीं बता रहा है, वो क्रिया की विशेषता बता रहा है। क्रिया का परिमाण के बारे में बता रहा है कि कितना भागना पड़ा, बहुत भागना पड़ा। तो बहुत जो यहाँ पर शब्द है वो क्रिया विशेषण है। तो बच्चों आपको कुछ समझ में आ रहा है? चलो मैं आपको परिभाषा समझा देती हूँ। देखो बेटा, जब कोई शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताता है तो उसे विशेषण कहते हैं, और जब कोई शब्द क्रिया की विशेषता बताता है तो उसे क्रिया विशेषण कहते हैं। देखो बेटा, आपको सिर्फ क्या करना है, आपको सेंटेंस को केयरफुली रीड करना है, अच्छे से पढ़ना है। फिर आप ये देखना कि जो भी शब्द आया, जैसे कि अच्छा, तेज, जो भी शब्द आया वो किसकी विशेषता बता रहा है, क्या वो संज्ञा की विशेषता बता रहा है या क्या वो क्रिया की विशेषता बता रहा है। अगर वो संज्ञा की विशेषता बता रहा है तो वो विशेषण है, और अगर वह क्रिया, क्रिया की विशेषता बता रहा है तो वह क्रिया विशेषण है। बस आपको वो देखना है और आप इजीली आप कर सकते हो बच्चों। आपको समझ में आया बच्चों? अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।